नमस्ते। अभी हम बात पीछे वीडियो में बात कर रहे थे सन स्ट्रोक के बारे में। सन स्ट्रोक लग जाए तो क्या करें, बहुत धूप लग जाए तो क्या करें। पहले तो धूप लगने पर थोड़े लक्षण प्रकट होते हैं, वो आप याद रखें। आपको अचानक चक्कर आ जाएंगे, आपका बीपी लो हो सकता है, आप गिर पड़ सकते हैं, बुखार आ सकता है। जो अभी का बुखार होता है वो ज़्यादा तक सन स्ट्रोक लगने से आता है, तो बुखार आ सकता है। तो ये बुखार बिल्कुल अलग होता है। वो बुखार आप ऐसे ट्रीट नहीं कर सकते हैं जैसे जनरल बुखार करते हैं। लेकिन एलोपैथ के पास इसकी कोई ट्रीटमेंट न होने के कारण कुछ दवाइयाँ पैरासीटामोल जैसी ही देते हैं, और एलोपैथ ट्रीटमेंट तो सब बुखार के लिए लगभग लगभग एक तरह की चलती है, उसको सलाइन लगा देते हैं। लेकिन आयुर्वेद में प्रत्येक बुखार की अलग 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 ट्रीटमेंट दी गई है जो बहुत ही वैज्ञानिक है। तो इस प्रकार के बुखार की चिकित्सा क्या करें, तो हज़ारों पेशेंट को जिन्होंने ठीक किया है, वो पूज्य हर्डीकर दादा जो अहमदाबाद के प्रसिद्ध वैद्य थे और राजीव भाई के गुरु थे, गुरु भी थे, तो उन्होंने कुछ अपने अनुभवों में बताया है और अनुभवों को हमारे से शेयर किया है। उसमें से एक अनुभव मैं आपको बताता हूँ। अभी किसी को भी बुखार आ जाए तो खास एक आम, कच्चे आम का एक प्रयोग बताया है उन्होंने, जो हज़ारों बार सक्सेस हुआ है। बहुत लोगों को नहीं उतरने वाला बुखार भी उससे उतर गया है। तो क्या करना है उसको, तो एक प्रभावी चिकित्सा का प्रयोग है, वो आप भी कर सकते हैं। किसी को भी आपको लगे कि इसको यदि धूप लग गई है तो आप इसके ऊपर ये प्रयोग कर सकते हैं। क्या करना है उसका, ताम्र का या कांसा का एक बहुत बड़ी थाली ले लेनी है। उसमें आम को बाफ कर, कच्चे आम होते हैं उसको बाफ कर, उबाल कर उसमें रख देना है। और उससे फिर अंदर की जो गुठली होती है, ऊपर की जो छाल होती है, ऊपर की जो त्वचा होती है, ऊपर के छिलके होते हैं, वो दूर करने हैं। अंदर का जो होता है गुठली वो भी दूर करनी है। तो बीच में जो बच जाएगा वो मावा जैसा बचेगा, जो एकदम नरम होगा, वो आपको पता है। बीच में जो बचेगा वो, जैसे हम आम खाते हैं तो क्या करते हैं, ऊपर के छिलके को निकाल देते हैं, अंदर की गुठली को निकाल देते हैं और फिर आम खाते हैं। हम रस भी बनाते हैं तो हम इसी इस प्रकार ही आम का बनाते हैं, वो आपको पता है। उसी तरह से कच्चे आम का करना है। बस कच्चा आम कच्चा होता है, इसके लिए कठिन होता है, इसके लिए उसको उबालना ज़रूरी होता है। जब आप उबल जाए पूरा तो उसको आसानी से हम गुठली को दूर करें और इस मावा जैसा बना दें। उसमें आप काली मिट्टी डालें एक या दो किलो, आप जिस प्रमाण में बनाएंगे, जैसे कि पाँच किलो जैसा आम लिया है तो एक किलो मिट्टी या डेढ़ किलो मिट्टी पर्याप्त होगी। यदि कम आम है तो कम मिट्टी, ऐसा कोई प्रमाण स्पेसिफिक नहीं है, लेकिन पर्याप्त मात्रा में उसको मिट्टी मिल जानी चाहिए। तो ये मिट्टी को, काली मिट्टी जो खेत की आती है, जो स्वभाव से ही ठंडी होती है, तो उसको आप मिक्स कर दें। मिक्स करके वो जो थाली है, कांसे की थाली है या फिर ताम्र की है, ज़्यादातर कांसे की मिलती है तो बहुत अच्छा है, हम भोजन भी उसमें करते हैं। तो वो थाली उस व्यक्ति के माथे पर लगा दे जिसको सन स्ट्रोक हुआ है तो वो प्रभाव से ही गर्मी को खींच लेता है, ऊपर उसके माथे पर लगानी है और वो खींच लेगा। आप ये प्रयोग शाम को करवा सकते हैं उसको, या सुबह भी करवा सकते हैं, दोनों समय करवा सकते हैं। दोपहर में कोई भी प्रयोग ऐसे नहीं करने हैं जो सनस्ट्रोक के उपाय के रूप में बताए गए हैं, वो केवल शाम को करने हैं या केवल सुबह करने हैं। आप ये समझ गए होंगे। दूसरा एक प्रयोग है कि यही वस्तु जो आपने आम का और मिट्टी का मिलाकर आपने कांसे में रखा है, वही उसको पूरे शरीर पर लगा दे। पूरे शरीर पर लगाकर उसको शाम को स्नान करा दे ठंडे पानी से, खुले में। अब ऐसे तो बुखार में स्नान नहीं किया जाता है, लेकिन ये विशेष प्रयोग है तो जो बुखार सनस्ट्रोक से आया हो, आपको पक्का पता हो कि ये बुखार उसको सनस्ट्रोक लगने से आया है, उतरता नहीं है, तो वो बुखार को यदि चार पाँच दिन हो जाए या सात दिन हो जाए, तब उसको ये सब कुछ लगाकर उसको स्नान करवा सकते हैं। वो स्नान करवा देंगे। ये यदि मिट्टी और आम को रखकर यदि आपने ये पूरा का पूरा पेस्ट जैसा बनाया है उसको रखकर स्नान करवा देंगे, पूरी की पूरी गर्मी उसकी शरीर की निकल जाएगी और आपको आश्चर्य होगा कि उसका बुखार तुरंत ही चला जाएगा। तो हजारों प्रयोगों से न मिटने वाला, बहुत एलोपैथिक दवाई से न मिटने वाले बुखार इससे मिट गए हैं। तो ये दो प्रयोग आप याद रखेंगे जो बहुत ही उपयोगी है। ये इसको आप अभी आप लिख लीजिए और इसका प्रयोग आप किसी की सेवा के रूप में कर सकते हैं। कुछ होम्योपैथिक दवाइयाँ आप अवश्य घर पर रखें ताकि आप उससे जो अभी आने वाले सनस्ट्रोक से बच पाएंगे। कौन सी है दवाई तो आप लिखते जाइए। एक है एकोनाइट। कभी भी आपको ऐसा लक्षण लगे कि आपको बेचैनी हो रही है, आपको सनस्ट्रोक लग गया है, तो आपको एक दवाई रखनी है, 200 पोटेंसी में आप रख सकते हैं एकोनाइट। तो एकोनाइट की चार चार बूंद आप तीन बार देंगे तो सनस्ट्रोक की, तो सनस्ट्रोक लगा है या किसी भी प्रकार की बेचैनी है तो दूर हो जाएगी। दूसरी है ब्रायोनिया। ब्रायोनिया का भी ऐसा है कि उसकी भी चार चार बूंद देंगे तो भी वो अच्छा रहेगा। खास सनस्ट्रोक की एक दवाई है जो मैं लिखवाता हूँ, वो अभी हर एक घर पे रहनी चाहिए गर्मियों के दिनों में, वो है ग्लोनाइन। तो ग्लोनाइन जो दवाई है वो आप 200 की पोटेंसी में लेकर वो चार चार बूंद आप देंगे तो इसके तो मैंने बहुत सारे प्रयोग ग्लोनाइन के देखे हैं। तो वो होम्योपैथिक दवाई आपको कहीं से भी मिल जाएगी होम्योपैथिक स्टोर से। वो चार चार बूंद आप देने के देने का शुरू करेंगे तो सनस्ट्रोक से जो बुखार आया है या सनस्ट्रोक लगने से कोई तकलीफ हुई है तो वो दूर हो जाएगी। आयुर्वेद में कुछ और उपाय बताए हैं, जैसे बिल्व है, तो बिल्व का शरबत आप नियमित रूप से उसको पिलवाइए। जिसको भी सन स्ट्रोक लगा है बचने के लिए आप पिला सकते हैं, लेकिन जिसको लगा है उसको आप रोज एक या दो बार बिल्व का शरबत दे सकते हैं। गुलकंद भी उसको तीन या चार बार खिला सकते हैं और ख़ास करके विभिन्न प्रकार के शरबत उसको दे सकते हैं। उसको पानी भी एकदम शीत पानी, वो भी आप उसको पिला सकते हैं। ये सन स्ट्रोक जिसको लगा है उसको एक आध बार ठंडे पानी से स्नान करवाना भी बहुत ही अच्छा रहता है। तो ये सारी चीज़ें जिस जिसको भी सन स्ट्रोक लगा हो या इसकी कोई असर हो, जिसको बहुत कड़ी धूप लग गई हो, इसके लिए ये उपाय जो कुछ प्रयोग पूज्य हर्डीकर दादा के थे वो बताए, और कुछ प्रयोग जो साधारण थे जो संस्कृति आर्य गुरुकुलम ने वर्षों से अनुभूत किए हैं वो भी हमने बताए। आगे के ऐसे प्रयोग हम बताते जाएंगे। ज़्यादा जानकारी के लिए हमारी वेबसाइट संस्कृति गुरुकुलम डॉट कॉम पर जाइए और ऐसे हज़ारों प्रयोग जो गुरुकुल ने किए हैं, अनुभव किए हैं, वो भी आपको वहाँ पर बहुत सारे प्रयोग वीडियोज़ के माध्यम से मिल सकते हैं। नमस्कार, जय धन्वंतरी।